हुआ अगर थीज पीसद शैलरी जो बनारे ग्रेड एक से सोला तक के इंप्लोई शी पीसद बढारे ग्रेड सतरा से उकपर की और साधे सतरा पीसद पैंशनर्स की पिछले पांथ साल इंप्लोईज की जो ग्रेड वन से पन्दा तक के 188 फीसद बड़ी है फिर्डल गावन की और हमारी बड़ी है 236 फीसद सिंध का 22 खरब 44 अरब रुपे का बजट पेश ग्रेड एक से 16 के मुलाजमीन की तंखाहों में 35 फीसद इजाफे की तजवीज ग्रेड 17 से 22 के अफसरान की तंखाहों में 30 फीसद इजाफा होगा सिंध के रिटार्इड मुलाजमीन के लिए पेंचिन 17 अशारिया 5 फीसद बढ़ाने का एला मजीर आला मुराद अलिशाह ने एवान में बजट पेश किया कहा सिंध में तरक्याती प्रोग्राम के लिए 4 खरब 10 अरब रुपे मुक्तस किये गए सिहत के लिए 20 अरब कॉलेजिस के लिए 26 अरब 78 करोड रुपे मुक्तस शुबाय तालीम में तरक्याती मनसूबों के लिए 34 खरब 79 अरब रुपे मुक्तस किये गए मलदियात के तरक्याती बजट के लिए 62 अरब रुपे मुखतस जली सिता के तरक्याती कामों के लिए 30 अरब रुपे तजवीज सिलाब मतासरीन के लिए 1 अरब 60 अरब रुपे रखे गए महकमे दाखला के तरक्याती मनसूबों के लिए 11 अरब 51 करोड उपे रखे गए सरकारी अमारतों और सड़कों की तामीर के लिए 89 अरब मुक्तस किये गए पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा डिफॉल्ट के रिट लगाने वाले खुद इस सुरतिहाल के जिमेदार है माशे इस्तिकाम आच चुका बजट में तमाम अहदाफ हकीकत पंसंदाना मुकर्ट ये विफाकी वजीर रे ख़जाना साखडार की पोस्ट बजट न्यूस कॉनफरेंस कहा सस्ते कर्जों की फराहमी के लिए स्कीम ला रहे हैं तरक्की होगी तो लोगों को रोजगार मिलेगा साड़े तीन फिसेज जीडीपी का हदफ असानी से हासल हो जाएगा आईमेफ ने भी पाकिसान की जीडीपी साड़े तीन फिसेद रहने की तवा को जाहिर की है फिर चब्लूंबर्ग चार फिसेद जीडीपी की पेशकोई कर रहे हैं बजट में सबसे ज्यादा रकम कर्जों और सूथ के दाइगी के लिए रखी गई है जरात को फिरोग देने के लिए साड़े बाइस खरब रुपे के कर्जे दिये जाएंगे टू वेल्स को सॉलर पर मुंतकल करने के लिए पच्चास अरब रुपे रखे हैं आईटी सेक्टर को खुसी मराद दी जाएंगी आईटी और साइंस के लिए 33 अरब रखे गए हैं अगले साल में गाये के शराह में नुमाया कमी होगी जो 21 विस्थ रहने का इमकान है नचकारी वारे सवाल पर साफ़ जाएंगे कहा हुकूमत एरपोर्ट आउट्सोर्स करने पर काम कर रही है 12 कंपनियां हिस्सा लेना चाहती है तवक्व है जुलाई में एक एरपोर्ट को आर्ट्सोर्स करने के लिए बिड्स मांग ली जाएंगी सरकारी मुलाजमीन की तनकौहों में इजाफा एद होकी मत में किया किया मुस्तक्बिल में जब इसकी बारी आएगी ये बनियादी तनकौह में जम हो जाएगा पोस्ट बजट कानफरेंस में वफाकी वजिर सागडार की वजाहत काहा सरकारी मुलाजमीन के डेली अलाउंस और देली अलाउंस और दीगर अलाउंस में भी इजाफा किया है पाकिस्तान अगर एटमी कुट के साथ खुद को इक्तिसादी कुट भी बना ले तो ये इंतिहाई आइडियल होगा वफाकी वजिर खसाना इसाथ जार ने कहा कि तालीम के शुबे में पांच अरब रुपे का इंडॉवमेंट फंड काइम किया जा रहा है लेपटॉप स्कीम के लिए 10 अरब रुपे रखे गए बचट में तामीरात के शुबे के लिए भी सहूलत दी एक साल में घर तामीर करके कंप्लीशन सर्टिफिकेट लेने वालों को 10 लाक रुपे तक टेक्स की रिखायत दी जाएगी आईटी सेक्टर में बहुत सलाहियत है स्पेशल जोन के कयाम पर जल्द काम होगा आसान फाइनांसिंग स्कीम को बहाल किया जाएगा ऐसे में इसके लिए स्पेशल रेटिंग एजनसी काइम करने जा रहे है इस वाग जाए कि डब्बे के दूद पर टेक्स लगने की तरती कहते हैं डब्बे के दूद पर कोई निया टेक्स नहीं लगाया गया शायद किसी के पास पुरानी दस्तावीजात आ गई थी बजट दस्तावीजात में काबिना की मंसूरी के मताबिक अदाद और शमार दुरूस करके 24 गंटे में वेब साइट पर अप्लोड कर दिया चाएगा वजिर आसम शेबास वरीफ ने सियासी इस तहकाम के लिए चार्टर आफ एकानोमी को ही वाहिद रास्ता करार दे दिया वजिर आसम शेबास वरीफ ने अपने ट्वीट पे कहा चेरमें पी टी आई की तरफ से पैदा होने वारे सियासी अदम इस तहकाम के नाखतम होने वारे असरात ने मैशुत को नुक्सान पहुंचाया पिछला एक साल मुश्किलात रहीं सेलाब और आलमी हालात की वज़ज़ से बज़ट बनाना मुश्किल काम था मैशुत की तवील मुद्धी बिमारियों को ठीक करने का अमल शुरू कर दिया है मखलूद हुकूमत ने उन शुबों को तरची दी है जो एकतसादी तरग्ती को तेस करने, सरमाय कारी को रागव करने और मैशुत को खुद कफील बनानी की सलाहियत रखते हैं मेरी रिज़र में ये नॉन स्टार्टर बज़ट है और जो इंटरिम गावंवंट है जब भी आती है उन्हें इस बज़ट पर नज़सानी करनी होगी ये वो बज़ट है जो मुसलसल जिसकी तर्मीम होगी ये प्रोग्राम इंकम्प्लीट रहेगा और आने वाली हकूमत को एक नया प्रोग्राम री निगोशियट करना पड़ेगा इस हागडार पाकिस्तान की मैशत के हिट मैन है विफा की बज़ट जूट का पलंदा कौम के साथ मजाख है इस बज़ट में बार बार तर्मीम होगी वाइस चेरमेन तहरीक इंसाफ शाह मिमुत करेशी की मीडिया से गुफ्तकू कहा तनखाहें बढ़ाने का एलान खुशाइन मगर पैसा कहां से आएगा बज़ट आएमेफ के फ्रेमवर्क से मताबकत नहीं रखता आएमेफ शायद इस बज़ट के एहदाव को कुबूल ना करें जिस हुकूमत के 42 दिन बाकी है उन्होंने एक साल का बज़ट पेश कर दिया निगरान हुकूमत को इस बज़ट में नजरे सानी करना होगी इसके बाद आने वाले हुकूमत भी इस बज़ट में तर्मीम करेगी शाहमिमूत कुरेशी ने नई पार्टी की लॉंचिंग को एमर्जनसी में डेथ ऑन अराइवल करार दे दिया कहा तहरीक इनसाफ विफाकी जमात है जिसकी पहुंच शहर-शहर गाउं गाउं है PTI विफाकी सूच की जमात है और इसका मुस्तक्बिल रोशन दिखाई देता है तेरेक इंसाथ का विफाकी बजट का भरपूर तज्जिया कौम के सामने रखने का फैसला शाम हमुत करिशी की जिरे सदारत PTI के माशी टीम का मुशावरती जलास साबिक वजीर खजाना शौकत तरीन और माशी माहरीन ने भी शरकत की जलास में फैसला किया गया कि विफाकी बजट का बरपूर जाइजा कौम के सामने पेश किया जाएगा PTI अपने दोरे हकूमत की माशी काम्याबिया और शरानमों की तफसिलात भी बयान करेगी वाइस च्रेमेंट तरीकिन साफ शेममत करेशी बजट पर जल्ग निउस कौनफरेंस करेंगे परवेस कटकी जाहंगीर तरीन से मुलाकाट की तरदीद कहते हैं मेरा किसी दूसरी सियासी जमात से वावस्तकी का कोई रादा नहीं जहांगीर तरीन से भी कोई मुलाकाट नहीं हुई मेरे बारे में मीडिया में गर्दश करने वाली खबरें बेबुनियाद और सरासर गलत है पंजाब में चार माह के बाद बजट की तैयारियां तेज वजीर आजम शेबाद शरीफ आज पंजाब बजट पर आहम में चलास करेंगे निगरान वजीर आला मोसे नगवे भी शरीक होंगे सेकेर्टरी खजाना बजट के खदोखाल पर ब्रीफिंग देंगे में वजीर कानून आजम नजीर तारड और मौवन खसूसी मलिक एहमद खान वजीर आजम की रिहाशगा मोटल टाउन पहांच गए